दोस्तों, आज के समय की बात की जाए तो बालों का झड़ना, गिरना, रूखा सूखा होना, डैमेज होना एक आम समस्या है। कारण बहुत सारे हो सकते हैं। तो आप इन सारी प्रॉब्लम के लिए अगर आपने बहुत सारी चीज़ें यूज़ की हैं तो एक बार Castor oil को यूज़ करके देखें, जिसको हिंदी में अरंडी बोलते हैं। Castor oil कहते हैं कि इतना पावरफुल ऑयल होता है कि गंजे के सिर में भी बाल लाने की क्षमता रखता है। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope you guys are well. दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Castor oil यानी कि जिसको हम अरंडी, हिंदी में अरंडी या संस्कृत भाषा में अरंड बोलते हैं, उस ऑयल को हम अपने बालों की हेल्थ को मेंटेन करने के लिए किस प्रकार यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, Castor oil यानी जो arandi ka tel होता है दूसरे ऑयल के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा थिक होता है। शायद यही कारण है कि ये उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, क्योंकि काफ़ी थिक है तो आपके बालों में डायरेक्ट अगर आप इसको अप्लाई करते हो तो ये बिल्कुल पेनिट्रेट नहीं होगा। तो इसका यूज़ करने का सही तरीका इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। इसके क्या फ़ायदे हैं, कौन कौन से लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, इस सारी डिटेल को मैं बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, Castor oil काफ़ी थिक ऑयल है, लेकिन इसका यूज़ कोई नया नहीं, यानी बहुत प्राचीन काल से, हज़ारों साल पुराने समय से लोग इसको यूज़ करते आ रहे हैं। ये एक मल्टीपर्पज़ ऑयल है, इसको किसी एक यूज़ के लिए आप नहीं यूज़ कर सकते हो। जैसे कि Castor oil हम सब जानते हैं, इसमें होता है vitamin E, powerful antioxidant, omega 3 fatty acid, omega 6, इसके अलावा भार भर, लेकिन काफ़ी ज़्यादा थिक होने के कारण ये डायरेक्ट हमारे ना तो हम अपनी स्किन में अप्लाई कर सकते हैं, ना ही अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते गिरते हैं, बहुत ज़्यादा पतले हैं या बहुत ज़्यादा डैमेज हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा हार्ड केमिकल वाले शैम्पूज़ का यूज़ करते हो या बहुत सारे हेयर ट्रीटमेंट करवाते हो, तो उसके लिए आपको उन सारी प्रॉब्लम को ये फिक्स करने की क्षमता रखता है। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लेना है एक चम्मच के आसपास, यहाँ पे आपको लेना है Castor oil, क्योंकि काफ़ी थिक है तो आपको बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। हम एक बार के यूज़ के लिए इसको यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा 2 से 2.5 चम्मच आपको लेना है सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। आप चाहो तो नारियल का तेल भी ले सकते हो या फिर तिल का तेल ले सकते हो, या फिर इसके अलावा बादाम का तेल या जैतून का तेल, जो भी ऑयल आप डेली हेयर मसाज के लिए यूज़ करते हो आप उसको ले सकते हो। तो उस ऑयल को लेना है, हल्का सा गर्म करना है। उसके बाद इस ऑयल को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें मिक्स करना है विटामिन ई के एक कैप्सूल का। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने बालों की सेंटर पार्टिंग करनी है। पूरे बालों में जिस प्रकार हम हेयर oiling करते हैं वैसे इसको पूरे बालों में अप्लाई करना है, मसाज करना है सर्कल। तो इसको पूरे बालों में अच्छे से स्कैल्प में खास करके मसाज करना है। उसके बाद छोड़ देना है। अगर आपकी स्कैल्प की प्रकृति ड्राई है है। तो यहाँ पे सरसों का तेल का यूज़ करें। इसके अलावा इस ऑयल को पूरी रात के लिए छोड़ देना है मसाज करने के बाद। लेकिन अगर आपकी स्कैल्प की प्रकृति ऑयली है, यानी कि आपकी स्किन भी ऑयली है, तो आपको यहाँ पे नारियल का तेल या फिर तिल का तेल, इन टाइप यानी किसी हल्के ऑयल को आप <coughs> यूज़ करना है। उसके बाद अगर आपकी स्कैल्प की प्रकृति ऑयली है तो आपको इसको पूरी रात के लिए नहीं छोड़ना। बाल हेयर वॉश करने के तकरीबन 1 घंटे पहले हेयर oiling करें, 1 घंटे के लिए छोड़ दें। बाद में आपको किसी माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश करना है, किसी केमिकल वाले शैम्पू का यूज़ ना करें। फॉर एग्जांपल जैसे कि सतरीठा सिकाकाई युक्त इस टाइप के किसी भी शैम्पू का यूज़ कर सकते हो या फिर किसी हर्बल शैम्पू का। तो इसको आपको हफ्ते में 2 बार यूज़ करना है। अगर आपके hair बहुत ज़्यादा ड्राई डैमेज है, अगर नॉर्मल है यानी कि ऑयली स्कैल्प है तो एक बार यूज़ करना है। लगातार आप इसको 6 से 7 हफ्ते तक यूज़ करोगे तो रिज़ल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आप सोचो कि 1 से 2 बार आप इसने यूज़ किया कोई मैजिक हो जाएगा, जी नहीं, क्योंकि किसी भी चीज़ को होने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए। कोई भी दवा हो या कोई भी चीज़ हो, थोड़ा सा होने के लिए टाइम लगता है, एकदम से कोई चीज़ें चेंज नहीं होती हैं। इसके अलावा इसको मेल एंड फीमेल दोनों लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आपको हार्मोन डिसबैलेंस है या किसी भी प्रकार की अंदरूनी कारक है तो हो सकता है उतना असरदार ना हो, लेकिन इसको छोड़ के और हर एक टाइप के आपके बालों की प्रॉब्लम को ये ख़त्म करने की क्षमता रखता है। तो दोस्तों I hope आपको मेरा ये वीडियो, मेरी ये जानकारी पसंद है। अगर पसंद है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। दोस्त तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, till then take care.